नमस्कार दोस्तों, thanks all YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ओपाल 1.0 का नोवा लेवल ऑटोपुल आया है, ये देखिए आप, तीन सौ चौरासी डॉलर। तो दोस्तों, बार बार ये कहा जा रहा है कि टॉलविन में ऑटोपुल काफ़ी स्लो हो गया है, ऑटोपुल आ ही नहीं रहा है। तो दोस्तों, ऑटोपुल समय अनुसार मिल रहा है और देखा जाए ऑटोपुल की रफ्तार तो पहले से ऑटोपुल में तेज़ी देखने को मिला है, तेज़ी से ऑटोपुल आ रहा है। दोस्तों, अगर tallwin life को ऑटोपुल नहीं देना होता तो आप ही बताइए ओपाल 1.0 में क्यों ये ऑटोपुल देता, ये बहुत बड़ा सवाल है। तो दोस्तों, मार्केट में कई सारे प्लान चल रहे हैं और जो दूसरे प्लान को प्रमोट कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं टॉलविन को भला बुरा बोल रहे हैं। दोस्तों, ये देखिए आपके सामने एक और स्क्रीनशॉट प्रस्तुत कर रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो दो हज़ार सत्तर डॉलर सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हुआ है आईडी पर। तो दोस्तों, ये कहीं ना कहीं अभी बड़े-बड़े लीडर ये डॉलर बाई करके रख रहे हैं, क्योंकि बहुत जल्द बहुत जल्द T life coin लॉन्चिंग होने वाला है हमारे सामने। 25 जून का बताया जा रहा है डेट। तो दोस्तों, आशा और उम्मीद करते हैं कि ये जो T-Life coin है ये सभी को बड़ा फ़ायदा देके जाए। तो दोस्तों, T-Life coin के पास कम्युनिटी बहुत बड़ी है, इसलिए कहीं ना कहीं T-Life coin बहुत जल्द ग्रो होते हमें दिखेगा। जैसे ही लॉन्चिंग होगा तो उसके कीमत में बढ़ोतरी देखने को हमें मिल सकता है। दोस्तों, कई बार क्या होता है कि हम हर एक अपॉर्चुनिटी को संदेह की नज़र से देखते हैं। उसका कारण क्या है कि हम पिछली कंपनियों में कई बार हमने धोखा खाया है, इसलिए कई सारे चीज़ें हैं जो हमें कहीं ना कहीं हमें नेगेटिव करता है, नकारात्मक विचारों में डाल देता है, और वो सही भी है। दोस्तों, कैसे सही है कि हमारा जो पुराना अनुभव है कई बार अच्छा नहीं रहता, क्योंकि कई सारी कंपनियां आई है और कई सारी कंपनियां दोस्तों बंद हो गई है, यही सच्चाई है। तो वेबसाइट बेस्ड जितने भी प्लान चले हैं, बात करें अगर पर्ल वाइन की, तो पर्ल वाइन भी लंबे समय तक चला, लेकिन दोस्तों हुआ क्या, पर्ल वाइन लास्ट लास्ट में बड़ा इनकम नहीं दे पाया लीडर्स को। दोस्तों, ऑटोपुल प्लान कभी सक्सेस हो जाता पर्ल वाइन का, तो देखा जाए तो टॉलविन इतना पॉपुलर नहीं हो पाता। पर्ल वाइन के डाउनफॉल के बाद टॉलविन ने ईमानदारी से सभी को ऑटोपुल दिया और सभी को एक बड़ा इनकम दिया। यहाँ पर बड़े-बड़े लीडर सामने आए और कहीं ना कहीं आज टॉलविन एक अच्छा क्राउड के साथ सफलतापूर्वक रन हो रहा है। तो दोस्तों, tallwin life ने लंबे समय के तक चलना चाहिए और यहाँ पर एक एक मेंबर्स का पैसा यहाँ पर अच्छा खासा उन्हें मिलना चाहिए जितना यहाँ पर ऑटोपुल के बेस पर आने वाला है, ऐसा उम्मीद है। अभी काफ़ी देरी भी हो रही है ऑटोपुल में, मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि सर ऑटोपुल नहीं आ रहा, ये फ्रॉड कंपनी है। तो दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगा, वो ऑटोपुल तो मैं ग्रुप में देख पा रहा हूँ और कहीं ना कहीं उसी बेस पर मैं वीडियो आपके बीच लाते रहता हूँ और कुछ भी न्यू लेटेस्ट अपडेट आता है तब भी आपको वीडियो देते रहता हूँ। तो ऑटोपुल तो दोस्तों आ रहा है, लेकिन बात करें tallwin life हो या अन्य कोई से कोई सा भी सिस्टम हो दोस्तों, एक समय बाद ऑटोपुल स्लो होना ही है। ऑटोपुल स्लो क्यों होना है दोस्तों? क्योंकि ये ऑटोपुल मैट्रिक्स के आधार पे वर्क करता है। तो दोस्तों मैट्रिक्स मान लीजिए कि नीचे आते आते बहुत बड़ा समूह बनते जाता है, तो बड़ा समूह बनने के बाद कहीं ना कहीं दोस्तों ऑटोपुल में तो धीमा पड़ ही जाएगा हर एक सिस्टम में। तो कैलकुलेशन है, उस कैलकुलेशन को समझे ऑटोपुल बनता कैसे है, बूस्टिंग कैसे बनता है। वैसे देखा जाए तो बूस्टिंग में भी दोस्तों सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो रखा है। बहुत सारे लीडर्स ने यहाँ पर लास्ट लास्ट में बड़े बड़े बूस्टिंग लगाए थे, उनका भी कई सारा बूस्टिंग आना बाकी है। तो बूस्टिंग तो वैसे अपने रफ्तार में चलना ही है। अभी जैसे री एंट्री लाया, सिस्टम की री एंट्री ऑटोमेटिक लग जा रहा है, तो उससे कहीं ना कहीं हमें ऐसा उम्मीद है कि ऑटोपुल भी फास्ट होगा और साथ में बूस्टिंग भी फास्ट होगा। अब टी लाइफ टोकन की बात करें तो टी लाइफ टोकन दोस्तों वेबसाइट पे आने के बाद ये बहुत जल्द ट्रस्ट वॉलेट पर भी दोस्तों दिखाई दे सकता है हमें। और टी लाइफ को कहीं ना कहीं भविष्य बताया जा रहा है कि टी लाइफ कॉइन बहुत बड़ा भविष्य है। तो ऐसा उम्मीद है कि कुछ भी हो, सिर्फ फ़ायदा चाहिए मेंबर्स को। मेंबर्स तो यहाँ पे दिन रात काम कर ही रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने लास्ट तक मेरा वीडियो को देखा एवं सुना। चैनल पर आप नए हो तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को अपने टीम तक शेयर करो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो।